नमस्कार, आज मैं आपको तुलसी पूजा, उसके नियमों के बारे में, तुलसी का पौधा कब कहाँ लगाएं, उसकी देखभाल और उपायों के बारे में संपूर्ण जानकारी देने जा रही हूँ। शास्त्रों में तुलसी को पूजनीय, पवित्र और लक्ष्मी माता का स्वरूप माना गया है। कहते हैं जिस घर में तुलसी होती है वहाँ देवी देवताओं का वास रहता है। परिवार के सदस्यों और घर को बुरी नज़र नहीं लगती। घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। प्रतिदिन उसके दर्शन और पूजन करने से पाप नष्ट हो जाते हैं, वह मोक्ष की प्राप्ति होती है। वैज्ञानिक तौर पर तुलसी के पौधे से लाभकारी तत्व रिलीज होते हैं जो घर में मच्छरों व अन्य कीट पतंगों के प्रवेश को कम करते हैं। पुराणों में बताया गया है कि मृत्यु के समय गंगा जल संग तुलसी के पत्ते लेने से आत्मा को शांति और स्वर्ग की प्राप्ति होती है। कहा जाता है कि घर में किसी भी तरह का संकट आने से पहले तुलसी सारी विपदाओं को अपने ऊपर ले लेती है। इसलिए भारतीय संस्कृति में तुलसी हर घर में लगाई जाती है। जिस घर में तुलसी लगी हो वहाँ इसकी रोज़ सुबह शाम पूजा करनी चाहिए। सुबह सबसे पहले सूर्य देव को जल दें, फिर तुलसी माता की पूजा करें। तुलसी माता की पूजा के लिए सबसे पहले पूर्व दिशा की ओर मुख करके ओम श्री तुलसाय नमः बोलकर प्रणाम करें या तुलसी माता के आठ नाम को बोलते हुए प्रणाम करें। तुलसी माता के आठ नाम प्रतिदिन बोलने से भगवान विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी की भी कृपा प्राप्त होती है। ये आठ नाम हैं: वृंदा, वृंदावनी, विश्व पूजिता, विश्व पाविनी, पुष्पसारा, नंदिनी चा तुलसी, कृष्ण जीवनी। फिर तांबे के लोटे से दोनों हाथों से तुलसी की जड़ में जल अर्पित करें। जल चढ़ाते समय तीन बार परिक्रमा करें, जैसे एक बार जल दें फिर परिक्रमा करें। इस तरह से तीन बार जल दें और परिक्रमा करें। चौथी बार में बचा हुआ जल पूरी तुलसी माता में अर्पित करें। जल अर्पित करते हुए ये मंत्र बोलें: महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्य वर्धिनी आदि व्याधि हरा नित्यम तुलसी त्वम नमोस्तुते। इसका अर्थ है, तुलसी आप जीवन में सभी प्रकार के सौभाग्यों को बढ़ाने वाली हैं। हमेशा आप लोगों की बीमारियों को दूर करके उन्हें स्वस्थ रखती हैं। हम आपको नमस्कार करते हैं। ये बात का ध्यान रखें कि तुलसी का गमला थोड़ी ऊंचाई पर होना चाहिए और सिर ढककर पूजा करें। अगर आप अपने गमले की परिक्रमा नहीं कर सकते तो आप जल अर्पित करके अपनी जगह पर ही तीन बार क्लॉकवाइज घूम लें।
फिर तुलसी माता को रोली से तिलक करें, अपने भी लगाएं, फूल, भोग, धूप, दीप अर्पित करें, आरती करें, हाथ जोड़कर सुख समृद्धि की प्रार्थना करें। संध्या में स्नान करके नहीं तो हाथ पैर धो के कुल्ला करके साफ वस्त्र पहनकर तुलसी माता के नीचे घी या तिल के तेल का दीपक जलाएं। कहते हैं जिस घर में शाम के समय तुलसी के पास दीपक जलता है वहाँ सदैव लक्ष्मी जी विराजमान रहती हैं। तुलसी माता के पास दीपक को अक्षत का आसन देकर ही रखें। आप चाहें तो कोई पात्र भी रख सकते हैं, पर धर्म कर्म में चावल का प्रयोग करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है और दरिद्रता दूर होती है। तुलसी माता की ओम नमो भगवते वासुदेवाय बोलते हुए ग्यारह बार परिक्रमा करें। समय कम हो और रोज तुलसी माता की आरती ना कर सकते हों तो सुबह के समय जल दें और शाम में दीपक जलाएं। एकादशी और कार्तिक मास में विधिवत पूजा जरूर करें। अगर आपके पास शालिग्राम हो तो एकादशी और कार्तिक मास में शालिग्राम जी को भी शुद्ध जल, पंचामृत, फिर शुद्ध जल से स्नान करवा के तुलसी माता के पास विराजमान करवाएं। उन्हें गमले में भी बिठा सकते हैं या उनका आसन किसी ऊंची जगह पर गमले के पास रखें। उन्हें भी चंदन का तिलक लगा के तुलसी माता के साथ जैसे पहले बताया है विधिवत पूजा करें। वैसे तो हमेशा तुलसी माता के पास साफ सफाई करके रंगोली स्वास्तिक बना सकते हैं, पर रोज ना कर सके तो कार्तिक मास में ज़रूर करें। तुलसी माता के पास संध्या में दीपक जलाया जाता है, पर कार्तिक महीने में जैसे ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करके तुलसी पूजा करते हैं तो उस समय अंधेरा होता है तो दीप जला के पूजा करते हैं। और ध्यान रखें कि तुलसी दल हमेशा भगवान के मस्तक पर अर्पित करें। पुराणों में बताया गया है कि तुलसी इतनी पवित्र है कि भगवान विष्णु ने इनको अपने सिर पर स्थान दिया है। बिना तुलसी पत्र के वो प्रसाद भी ग्रहण नहीं करते। अब मैं आपको बताती हूँ कि तुलसी घर में कहाँ और कब लगानी चाहिए। तुलसी का पौधा घर या आंगन के बीच में लगाना चाहिए, पर फ्लैट में रहते हैं तो बालकनी या खिड़की में उत्तर पूर्व या उत्तर पूर्वी दिशा में लगाएं। दक्षिण दिशा में बिल्कुल नहीं लगाना चाहिए। इसे आप अपने सोने के कमरे की बालकनी में भी लगा सकते हैं। तुलसी का पौधा घर के अंदर नहीं लगाया जाता है, खुले में लगाया जाता है। इसके पीछे मान्यता है कि भगवान ने तुलसी को वचन दिया था कि उनका स्थान सदैव घर के बाहर परंतु भगवान के दिल में रहेगा। वैसे तो तुलसी का पौधा रविवार को छोड़ के कभी भी लगा सकते हैं, पर गुरुवार के दिन अपने घर में लगाना सबसे अच्छा है। कार्तिक महीने में भी इसे घर में लगाना अति उत्तम है।
शंख घंटे के साथ तुलसी माता के मंत्र बोलते हुए उनको अपने घर में लगाएं। अगर घर में लगा हुआ तुलसी का पौधा सूख जाए तो उसे किसी नदी या बहते पानी में प्रवाहित कर देना चाहिए। इसकी जगह दूसरी तुलसी का पौधा लगा लें। जब तक आपके पास नई तुलसी ना हो तो आप उसी गमले की पूजा कर सकते हैं, क्योंकि तुलसी का पौधा, मंजरी, यहाँ तक कि मिट्टी भी पूजनीय होती है। अब नियमों के बारे में बात करते हैं। तुलसी का पौधा रखते समय इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि तुलसी एक महिला पौधा है। इसे फूलों के पौधों के पास तो रखा जा सकता है, पर कैक्टस और कांटेदार पौधों के पास कभी तुलसी का पौधा नहीं रखना चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार तुलसी का पौधा वास्तु दोषों को खत्म कर देता है, इसलिए तुलसी का पौधा आप उस जगह ज़रूर रखें जहां वास्तु दोष हो। शास्त्रों के अनुसार मंगलवार, शुक्रवार, रविवार, एकादशी, द्वादशी, अमावस्या, पूर्णिमा, सूतक काल, संक्रांति, सूर्य ग्रहण व चंद्र ग्रहण, संध्या काल और रात्रि के समय में तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए। नित्य जल दे सकते हैं, केवल रविवार को जल नहीं देना, पर दीपदान कर सकते हैं। बिना स्नान के या फिर अशुद्ध हाथ से भी कभी तुलसी दल नहीं तोड़ना चाहिए और नए पत्तों को ना तोड़ें, जो पत्ते गिरने वाले हों उन्हें ही तोड़ें। तुलसी से पत्र तोड़ते समय देवी से पत्र तोड़ने की आज्ञा लेनी चाहिए, प्रणाम करना चाहिए, फिर जिस उद्देश्य के लिए तोड़ रहे हैं वो बताएं, फिर मंत्र बोलते हुए तुलसी के पत्र तोड़ें। तुलसी के पत्ते तोड़ने के तीन मंत्र हैं। ओम सुभद्राय नमः, ओम सुप्रभाय नमः, मातस तुलसी गोविंद हृदयानंद कारिणी नारायण स्या पूजार्थम चिनोमी त्वान नमोस्तुते। इनमें से कोई भी मंत्र बोलते हुए पत्र तोड़ सकते हैं। चाहे तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय बोलते हुए भी पत्ते तोड़ सकते हैं। कभी भी तुलसी का सेवन करते समय इस बात का खास ध्यान रखना चाहिए कि उन्हें चबाए नहीं बल्कि निगल लें। इस तरह तुलसी का सेवन करने से कई रोगों में लाभ मिलता है, क्योंकि इसमें पारा धातु के कई तत्व होते हैं जिन्हें चबाने से दांतों को नुकसान हो सकता है। भगवान विष्णु और उनके अवतारों को तुलसी दल जरूर अर्पित करें। हनुमान जी के भोग में भी तुलसी दल जरूर डालें। भगवान गणेश को तुलसी कतई ना चढ़ाएं। तुलसी के पत्तों को 11 दिनों तक बासी नहीं माना जाता है। इसकी पत्तियों पर हर रोज जल छिड़ककर पुनः भगवान को अर्पित किया जा सकता है।
इसलिए रोजाना तुलसी के पत्ते तोड़ने की आवश्यकता नहीं होती है। साथ ही तुलसी को हमेशा बहते जल में प्रवाहित करें। तुलसी दल तोड़ते समय एक एक पत्ता नहीं तोड़ना चाहिए। अग्रभाग के साथ पूर्ण तुलसी मंजरी के साथ तोड़नी चाहिए। मंजरी को भगवान विष्णु को चढ़ाने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। कभी भी तुलसी दल को तोड़कर हाथों में लेकर मंदिर में नहीं जाना चाहिए। किसी पात्र में रखकर पूजा स्थल लेकर जाएं। आप जिस दिन पूजा कर रहे हैं तो उस दिन अगर निश्चित समय है तुलसी दल तोड़ने का, तो उस समय तुलसी के पत्ते जो अपने आप नीचे गिर जाते हैं उनका ही साफ पानी में धोकर इस्तेमाल करें या एक दिन पहले तोड़कर रख लें। जिस तुलसी का पूजन करें वो नहीं तोड़नी चाहिए, अलग पौधा लगाएं। कभी जूता चप्पल पहनकर तुलसी दल नहीं तोड़ना चाहिए। अशुद्ध खान पान के बाद तुलसी दल ना तोड़ें। तुलसी के पौधे के आसपास गंदगी ना हो, उसके ऊपर कपड़े ना सुखाएं। इसके आसपास झाड़ू, जूता, चप्पल ना रखें। जिस गमले में तुलसी है उस गमले में कोई दूसरा पौधा ना लगाएं। मासिक धर्म में महिलाएं नहीं कर सकती तो पुरुष और छोटे बच्चे भी नहा के जल चढ़ा सकते हैं। कई महिलाएं तुलसी को चुनरी ओढ़ाती हैं और उसे अगले साल तुलसी विवाह पर ही बदलती हैं, लेकिन अगर चुनरी पुरानी हो जाए तो वो चुनरी हटा के नई चुनरी ओढ़ा दें। बहुत भारी चुनरी ना ओढ़ाएं। एकादशी या फिर अन्य कोई शुभ दिवस पर तुलसी माता की चुनरी बदल देनी चाहिए। महिलाएं तुलसी माँ की पूजा करते समय बालों को खुला ना रखें, बांध कर ही पूजा करें। तुलसी को भगवान विष्णु ने सदा सुहागन रहने का वरदान दिया है और इसके लिए उन्हें अपने सिर पर स्थान प्रदान किया है। सौभाग्य वृद्धि के लिए बालों को बांधकर और मांग में सिंदूर लगाकर तुलसी को जल देना चाहिए। खुले बाल होने पर तुलसी के पौधे पर बाल गिरने और भीगे बालों से जल टपकने की आशंका रहती है, जिसे शुभ नहीं माना जाता है। जब भी तुलसी का दीप बुझ जाए तो उसे वहां से हटा देना चाहिए। जला हुआ दीप तुलसी के पास नहीं रखना चाहिए। शाम के वक्त तुलसी को जल देना अच्छा नहीं माना जाता है। अब मैं आपको कुछ उपाय बताती हूँ। अगर किसी को नज़र लग गई हो तो उसके सिर से लेकर पांव तक सात तुलसी के पत्ते और सात काली मिर्च के दाने लेकर इक्कीस बार उतार दें। फिर इसे बहते पानी में प्रवाहित कर दें। इससे बुरी नज़र दूर हो जाएगी। तेज और आरोग्य की वृद्धि के लिए तुलसी की माटी का हर रोज तिलक लगाएं। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार अगर तुलसी जी पर जल चढ़ाते समय ओम ओम मंत्र का 11 या 21 बार जाप किया जाए तो बुरी नज़र से बचाव होता है, साथ ही घर में धन धान्य की वृद्धि होती है। शीघ्र विवाह के लिए बिछुड़े संबंधी करीब आए, संतान प्राप्ति के लिए तुलसी के पास बैठ के तुलसी नामाष्टक का पाठ करें। नए घर में तुलसी का पौधा, श्री हरि नारायण का चित्र या प्रतिमा और जल से भरा कलश लेकर प्रवेश करने से नए घर में संपत्ति की कमी नहीं होती। प्रत्येक गुरुवार और एकादशी के दिन तुलसी के पौधे में शुद्ध जल में गाय का कच्चा दूध मिलाकर अर्पित करने से आर्थिक संपन्नता में वृद्धि होती है। हनुमान जी को मंगलवार को तुलसी के पत्तों की माला पहनाएं, इससे कर्ज उतरेगा। महिलाएं खुद ना पहनाएं, किसी से पहनवा लें। तुलसी की माला को गले में धारण करने से बुद्धि सही रास्ते पर रहती है। कार्तिक मास में तुलसी की माला से भगवान विष्णु या भगवान कृष्ण के मंत्रों का जाप करने से मनोकामना पूरी होगी। भोजन पकाते समय, खास तौर से चावल पकाते समय उसमें तुलसी पत्र डाल देने से कुछ कमी नहीं होती, घर में बरकत बनी रहती है। अब मैं आपको तुलसी के पौधे की देखभाल के बारे में बताती हूँ। तुलसी के पौधे को पानी देते समय आप इस बात का ध्यान रखें कि आप पौधे को उतना ही पानी दें जितने की उसे ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं। अगर घर के सभी सदस्यों को तुलसी पर जल चढ़ाना है तो थोड़ा-थोड़ा ही चढ़ाएं। ज़्यादा पानी से तुलसी की जड़ों को नुकसान पहुंच सकता है। गर्मी के मौसम में पर्याप्त पानी का ध्यान रखें। तुलसी के पौधे को धूप ज़रूरी होती है, इसे कम से कम दो घंटे की धूप अवश्य मिले, इसका ध्यान रखें, लेकिन बहुत ज़्यादा तेज़ धूप व गर्मी से भी इसे बचा कर रखें। पौधे में जब फूल यानी मंजरी आने लगती है तो पौधे की वृद्धि रुक जाती है। नए पौधे में फूल आने पर उन्हें तोड़ते रहना चाहिए, इससे पौधा घना रहता है। हमारी परंपरा के अनुसार इसे तुलसी माता का बोझ कम करना कहते हैं। तुलसी के फूल, मंजरी या पत्ते नाखून से काटकर नहीं तोड़ने चाहिए, इससे तुलसी खराब हो सकती है। तुलसी के पौधे को नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है। इसके लिए दो सप्ताह में एक बार गौमूत्र, जिसमें एक भाग गौमूत्र और दस भाग पानी के अनुपात में डालें, या फिर दो तीन महीनों में एक बार कम मात्रा में कंपोस्ट खाद डाली जा सकती है। ज़्यादा इस्तेमाल से पौधे की जड़ों को नुकसान पहुंच सकता है और आपकी तुलसी बढ़ेगी नहीं। तुलसी में केमिकल फर्टिलाइज़र का प्रयोग ना करें।
सूखे पीले पड़े हुए तथा मुरझाए हुए पुराने पत्ते हटाकर पौधे को हल्का बनाए रखना चाहिए। तेज सर्दी तथा ओस तुलसी के लिए नुकसानदेह होती है। इससे पौधा नीला पड़कर नष्ट हो सकता है। तुलसी विवाह के समय तुलसी को चुनरी ओढ़ाने से सर्दी से बचाव हो जाता है और पौधा सर्दी के कारण नष्ट नहीं होता। तुलसी के पौधे में पानी डालते समय मिट्टी उछलकर पत्तों पर ना लगे, इसका ध्यान रखें, इससे बीमारी लग सकती है। तुलसी के दो तीन पौधे रखें ताकि किसी एक पौधे में समस्या हो तो भी तुलसी की उपलब्धता बनी रहे। अब अगर तुलसी को रोग लग जाए तो क्या करें? वैसे तो तुलसी में बीमारी कम ही लगती है, लेकिन कभी-कभी तुलसी में गोल, भूरे या काले रंग के धब्बे जैसे बन जाते हैं, जो एक बीमारी है। लंबे समय तक नमी या गीलापन इसका कारण होता है। यदि एक दो पत्तों पर ऐसे धब्बे नजर आएं तो इन पत्तों को तुरंत वहां से हटा देना चाहिए, अन्यथा यह सब पत्तों में फैलकर पौधे को नष्ट कर सकते हैं। पानी में नीम का तेल मिलाकर सप्ताह में दो तीन बार छिड़काव करने से भी काले धब्बे या अन्य रोग मिट जाते हैं। मिट्टी के गमले का प्रयोग करें, सीमेंट आदि का गमला ना लें। एकदम बहुत ठंड के समय पर तुलसी में ठंडा पानी ना डालें। अगर हो सके तो हल्का गुनगुना पानी तुलसी में डाल सकते हैं। पानी में गाय का कच्चा दूध मिलाकर तुलसी की पूजा करना ज़्यादा बेहतर होगा। इससे पत्तों में नमी रहेगी और वह ठंड में भी हरी भरी रहेगी। हफ्ते में एक दिन तुलसी की जड़ों की मिट्टी को किसी चीज़ से हिलाकर हल्का ज़रूर कर दें। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।